परिचय। वाह, कितना सुंदर चित्र है। इसे किसने बनाया है? मैंने बनाया है। इसे कागज़ से बना सममित डिज़ाइन कहते हैं। मैंने सममिति के बारे में सुना है, लेकिन ये क्या है? ये मैं नहीं जानती। मैं तुम्हें बताऊँगी, मेरे साथ आओ। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। सममित रेखा को परिभाषित करना, दी गई आकृति में सममित रेखा को पहचानना, समबाहुभुज की सममित रेखा को समझना, दर्पण रेखा को समझना, घूर्णन सममिति को समझना और दी गई आकृति में घूर्णन सममित के क्रम को पहचानना। सममित रेखा। इन आकृतियों को देखो। जो रेखा तुम देख रही हो वो इन आकृतियों की सममित रेखा है। सममित रेखा ये क्या है? जब हम आकृति को सममित रेखा के अनुदिश मोड़ते हैं तो दोनों भाग परस्पर संपाती हो जाते हैं। अतः हम कहेंगे कि ये आकृति सममित है और ये रेखा सममित रेखा है। सममित रेखा की पहचान। प्रिया, क्या तुम अब किसी आकृति की सममित रेखा को पहचान सकती हो? मैं प्रयास करूँगी। इस आकृति में ये रेखा सममित रेखा या अक्ष रेखा है। कैसे? जब हम इस आकृति को इस तरह मोड़ते हैं तो हम देखते हैं कि इसके दोनों भाग परस्पर संपाती हैं। अतः यही रेखा सममित रेखा है। अच्छा, तुमने अब सीख लिया है। और इन आकृतियों में ये सममित रेखाएँ हैं। समबाहुभुजों के लिए सममित रेखाएँ। अब मैं तुम्हें समबाहुभुजों के लिए सममित रेखाओं के बारे में बताऊँगी। क्या तुम जानती हो कि समबाहुभुज क्या है? ये एक बंद आकृति है जो विभिन्न रेखाखंडों से बनी होती है और त्रिभुज तीन रेखाखंडों से बना एक बहुभुज होता है। तुम सही हो। और समबाहुभुज वो होता है जिसके सभी रेखाखंड बराबर हैं और सभी कोणों की माप होती है। इसलिए एक वर्ग एक समबाहु त्रिभुज और एक सम पंचभुज, एक सम षष्ठभुज सम बहुभुज के उदाहरण हैं। इनकी सभी भुजाएँ और कोणों की माप बराबर होती है। क्या समबाहुभुज बराबर होते हैं? हाँ, समबाहुभुज सममित आकृति होते हैं और उनमें कई सममित रेखाएँ होती हैं। इन आकृतियों को देखो। एक समबाहु त्रिभुज में तीन सममित रेखाएँ होती हैं।
एक वर्ग में चार सममित रेखाएँ होती हैं। एक सम पंचभुज में पाँच सममित रेखाएँ होती हैं और एक सम षष्ठभुज में छह सममित रेखाएँ होती हैं। दर्पण रेखा। एक आकार में रैखिक सममिति तब होती है जब उसका एक आधा भाग दूसरे आधे भाग का दर्पण प्रतिबिंब हो। आओ अब देखें कि ए पर खींची गई रेखा सममिति रेखा है या नहीं। हम इसके आधे भाग को लेते हैं और दर्पण के सामने रखते हैं। वाह! इसका आधा भाग इसके दूसरे आधे भाग के बराबर है। इसका अर्थ है कि ये रेखा सममित रेखा है। आओ एक खेल खेलें। कौन सा खेल? छेद करने वाला खेल। इस खेल में हम इस कागज़ को मोड़ेंगे और इसमें छेद करेंगे। ये बहुत आसान है। अब इस कागज़ को खोलो। हम देख सकते हैं कि दोनों छेद सममित हैं और मोड़ के निशान की रेखा इसकी सममित रेखा है। घूर्णन सममिति। अब इस घड़ी को देखो, ये गोल घूम रही है। इसका अर्थ है कि ये घूर्णन कर रही है। घड़ी की सुइयाँ दक्षिणावर्त दिशा में घूमती हैं और जब कोई वस्तु घड़ी की दिशा के विपरीत घूमती है तो उसे कौन सा घूर्णन कहते हैं? इस घूर्णन को वामावर्त घूर्णन कहते हैं। जब कोई वस्तु घूमती है और इसका आकार और आमाप नहीं बदलता, ये घूर्णन वस्तु को एक निश्चित बिंदु के चारों तरफ़ घुमाता है। ये बिंदु घूर्णन का केंद्र कहलाता है और घूर्णन के दौरान घूमे गए कोण को घूर्णन कोण कहते हैं। यदि कोई वस्तु घूर्णन के दौरान एक पूरा चक्कर काटती है तो इसका घूर्णन 360 डिग्री होता है। आधा चक्कर का अर्थ है कि घूर्णन कोण 180 डिग्री है और चौथाई चक्कर का अर्थ है कि घूर्णन कोण 90 डिग्री है। घूर्णन सममिति दो। ये कागज़ की फिरकी है। इसमें घूर्णन सममिति है। यदि तुम इसे इसके केंद्र से 90 डिग्री घुमा दो तो कागज़ की फिरकी का आकार पहले जैसे ही दिखाई देगा। पूरे चक्कर में इसमें ऐसे चार स्थितियाँ दिखती हैं। 90 डिग्री, 270 डिग्री और 360 डिग्री पर कागज़ की फिरकी बिल्कुल एक जैसी ही दिखाई देगी। इसलिए हम कह सकते हैं कि इसमें क्रम चार की घूर्णन सममिति है। घूर्णन सममिति तीन। प्रिया, क्या तुम बता सकती हो हमारे आसपास की आकृतियों में किसमें घूर्णन सममिति होती है? हाँ, जब हम किसी फल को काटते हैं तो उसके अनुप्रस्थ काट के आकार में घूर्णन सममिति होती है। कई सड़क संकेतों में घूर्णन सममिति होती है।
रैखिक सममिति और घूर्णन सममिति। क्या तुम जानती हो कि सबसे पूर्ण सममिति आकृति कौन सी है? क्या ये वृत्त है? हाँ, वृत्त सबसे पूर्ण सममित आकृति है। इसको एक केंद्र के परित किसी भी कोण पर घुमाकर वही आकृति प्राप्त की जा सकती है, साथ ही इसकी अपरिमित सममित रेखाएँ हैं। इस वृत्त के प्रतिरूप को देखिए। केंद्र से होकर जाने वाली प्रत्येक रेखा परावर्तन सममिति की एक सममिति रेखा है तथा केंद्र के परित प्रत्येक कोण के लिए इसकी एक घूर्णन सममिति है। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। किसी आकृति में सममित रेखा होती है यदि उसमें एक ऐसी रेखा हो जिसके अनुदिश आकृति को मोड़ने पर दोनों भाग परस्पर संपाती हो जाएँ। समबहुभुज में समान भुजाएँ और समान माप के कोण होते हैं। उनमें एक से ज़्यादा सममित रेखाएँ होती हैं। दर्पण प्रतिबिंब सममिति बनाते हैं। घूर्णन किसी वस्तु को एक निश्चित बिंदु के परित घुमाता है। ये नियत बिंदु घूर्णन का केंद्र है। जिस कोण से वस्तु घूमती है, उसे घूर्णन कोण कहते हैं। आधे घूर्णन का अर्थ है 180 डिग्री और एक चौथाई घूर्णन का अर्थ है 90 डिग्री। घूर्णन दक्षिणाव्रत और वामाव्रत दोनों दिशा में हो सकता है। यदि आधे घूर्णन के बाद भी कोई आकृति समान दिखाई दे तो हम इसे घूर्णन सममिति कहते हैं। एक पूरे घूर्णन 360 डिग्री में आकृति जितनी बार एक समान दिखती है, उसे उस क्रम का घूर्णन सममिति कहते हैं।